हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी pav bhaji की रेसिपी। इसमें हम सब्जियों का इस्तेमाल नहीं करेंगे और साथ में इसमें आलू भी नहीं इस्तेमाल करेंगे। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप मटर लिया था। ये सफ़ेद वाला मटर है जिसको मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था। मैं इसे हम कुकर में डाल देते हैं। अब इसमें तीन कप पानी और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालकर इसे छः सीटी आने तक पका लेते हैं। तो मटर हमारा पक चुका है अच्छे से। अब हम इसे मैश कर लेते हैं। तो मटर हमारा मैश हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब हम एक पैन में दो टेबलस्पून मक्खन गर्म करें और साथ में दो छोटे चम्मच तेल डाल दें। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देते हैं और इसे अच्छे से भून लेते हैं। अब हम इसमें एक प्याज डाल देते हैं बारीक कटा हुआ और इसे भी हल्का गुलाबी होने तक अच्छे से भून लेते हैं। तो प्याज हमारा भुन गया है। अब हम एक बड़ा चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से भून लें। अब हम इसमें एक चम्मच जीरा पाउडर डाल देते हैं, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी और डेढ़ चम्मच pav bhaji मसाला। पाव भाजी मसाले की जगह पे आप गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी को क्रश करके डाल दें। अब हम इन सभी मसालों को अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और मसालों को अच्छे से ऑयल सेपरेट होने तक पका लेना है। अब हम इसमें मीडियम साइज के दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल देते हैं और साथ में एक चम्मच नमक और इन सभी मसालों को मिला दें अच्छे से और टमाटर को ढककर सॉफ्ट होने तक पका लेते हैं। तो टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से एक बार फिर से मिला देते हैं और इसमें इसे हमें अच्छे से एक बार फिर से मैश कर देना है। अब जो हमने मटर उबाल कर रखे थे वो इसमें डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला दें और साथ में थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने मटर वाला ही पानी इस्तेमाल किया है और इसे दो एक से दो मिनट के लिए उबलने देते हैं। और फिर इसमें ऊपर से धनिया पत्ती और थोड़ी सी कसूरी मेथी डालकर अच्छे से मिला दें और साथ में थोड़ा सा मक्खन भी डाल दें। हमारी बढ़िया सी भाजी बनकर तैयार हो गई है। आप चाहे तो इसमें अभी नींबू मिला दें या फिर बाद में सर्व करते टाइम नींबू मिला दें। अब हम इसमें हमने थोड़े पैन में इसी पैन में हमने थोड़ा सा मक्खन गर्म किया है और यहाँ पर मैंने पाव को बीच से कट कर लिया है और इस मक्खन में थोड़ी सी भाजी डाल देते हैं और इसे मिला दें और साथ में इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल देते हैं। और हम इसमें पाव को डालकर इसे अच्छे से सेक लेते हैं।
और जो पैन में भाजी लगी हुई है उसे अच्छे से ब्रेड में लगा देते हैं, तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो इसे पूरे में अच्छे से मिला दें। तो ब्रेड हमारी बढ़िया से अच्छे से सिक गई हैं। अब हम प्लेट लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाव रख दिए हैं। अब हम इसमें नींबू रख देते हैं और साथ में भाजी डाल देते हैं और साथ में थोड़ा सा प्याज के साथ इसे सर्व करें। आप चाहे तो ऊपर से थोड़ा मक्खन भी डाल सकते हैं। तो आप भी ये घर पे ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप कुलचे, नान और ब्रेड के साथ खा सकते हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को शेयर।